HARE KRISHNA, RADHE RADHE, welcome back to my channel. आज हम इस वीडियो में आपको दिखाएंगे LADDU GOPAL JI को चमकाने का PROCESS 3। इससे पहले हमने आपको बहुत सारा वीडियो दिखाया है जिससे आप अपने LADDU GOPAL JI को चमका सकते हैं। तो जैसा कि आपको पता है, कुछ दिन पहले हमारे घर गोपाल जी के हरि भाई आए थे, तो आज हम वो वीडियो पहले अपलोड नहीं कर पाए, तो चलिए आज वो वीडियो अपलोड करेंगे और आपको दिखाते हैं कि हरि जब हमारे घर पर आए थे तो उनका ये हाल हाल था, क्योंकि वो बिल्कुल काले पड़ गए थे। तो हमने सोचा आपको भी PROCESS 3 दिखा देते हैं और हरि का भी थोड़ा मेकओवर कर देते हैं। तो ये देखिए, हमने यहाँ दही और बेसन को ले लिया है। इससे पहले हमने आपको जो PROCESS दिखाया था उसे हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक दे देंगे, प्लीज़ आप वहाँ से देख लीजिएगा। बहुत सारे PROCESS में LADDU GOPAL JI को आप चमका सकते हैं अगर आपके LADDU GOPAL JI काला पड़ गए हैं तो। तो देखिए, यहाँ हमने दही और बेसन को ले लिया है। अब इसे हम अच्छे से मिक्स्ड कर देंगे और मिक्स करने के बाद इसे हम अच्छे से हरी के ऊपर एकदम अच्छे से उन्हें मालिश कर लेंगे। तो चलिए, हरी को हम एक थाली में हमने उन्हें बिठा लिया है। अब हम हरी को अच्छे से मालिश कर लेंगे बेसन और दही से। बहुत सारे भक्तों का ये कमेंट होता है कि दीदी हमारे LADDU GOPAL JI काला पड़ गए हैं, उनका रंग उतर गया है, तो क्या करें। तो इसीलिए हमने इसके ऊपर बहुत सारा वीडियो बनाया है कि LADDU GOPAL JI को चमकाना कैसे है, क्योंकि सबका प्रॉब्लम एक ही होता है कि LADDU GOPAL JI को कैसे चमकाए, क्योंकि वो काले पड़ रहे हैं। तो देखिए, यहाँ हम हरी को बेसन और दही से स्नान कराएंगे, उनका मालिश करेंगे। और इससे पहले भी हमने आपको दो PROCESS दिखा दिया है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाकर आप देख सकते हैं, क्योंकि वहाँ हमने उस वीडियो का लिंक भी दे दिया है। हरी के मम्मा को थोड़ा प्रॉब्लम है, इसीलिए हरी आज हमारे घर पर घूमने आए हैं। वो 7-8 दिन तक हमारे घर पर रहेंगे। तो जब हरी हमारे घर आए तो हमें बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा, क्योंकि हरी का बिल्कुल मेकओवर नहीं हुआ था और वो बहुत ज़्यादा काले पड़ चुके थे। तो हमने सोचा क्यों ना उनका मेकओवर कर देते हैं। तो आप देखकर समझ सकते हैं कि हरी का कैसा हाल है।
अब यहाँ एक दुख की बात है कि जब हम बोलते हैं, कोई भी भक्त होता है, जब हम उन्हें बोलते हैं कि आप अपने LADDU GOPAL जी का थोड़ा ध्यान रखिए या उन्हें थोड़ा सा सेवा कर लीजिए, थोड़ा सा टाइम दीजिए, तो कोई कोई भक्त हमें ऐसा बोलते हैं या हमारी दीदी ही हमें बोलती है कि हमें टाइम ही नहीं मिलता। तो सबसे ज़्यादा इम्पॉसिबल बात तो ये है कि टाइम नहीं मिलता। ये कोई बात नहीं है कि टाइम नहीं मिलता, क्योंकि हम जब सारा काम काम के लिए हमें टाइम मिल जाता है तो THAKUR ji के सेवा के लिए हमें टाइम क्यों नहीं मिलेगा। जिसके लिए हमने ये दुनिया को ही देखा, उसके लिए ही हमारे लिए टाइम नहीं होता है। ये सुनकर बहुत ज़्यादा दुख होता है। तो चलिए उसे छोड़ते हैं। आप सबसे अनुरोध है, जो लोग बोलते हैं कि हमारे पास बिल्कुल भी टाइम नहीं है, उनसे हाथ जोड़कर मिनती है कि आप पाँच मिनट अपना मोबाइल छोड़कर पहले अपने THAKUR ji का सेवा कर लीजिए, क्योंकि आप आधा घंटा एक घंटा तक मोबाइल ही देखते हैं, उसे छोड़कर अगर थोड़ा सा अपने THAKUR ji पर ध्यान देंगे तो आपको टाइम मिल जाएगा। तो देखिए यहाँ हम हरी को अच्छे से मालिश कर लेंगे तो हमें आशा है कि हरी चमकने लगेंगे। इनका मालिश संपूर्ण करने के बाद हम इन्हें स्नान करा देंगे। उसके बाद देखते हैं हरी बेटा कैसे चमक रहे हैं। और आप भी हमें कमेंट करके बताना कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा। और अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो आप जल्दी से जल्दी देख सकें। तो देखिए, आप देखकर ही समझ चुके होंगे हमारे हरी बेटा कितना चमक रहे हैं, कितने सुंदर लग रहे हैं। और कोई प्रॉब्लम नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है शरीर में दही और बेसन का देना, क्योंकि ये हम खुद भी यूज़ करते हैं। अगर आपके गोपू सोना भी काले पड़ रहे हैं तो फटाफट इस PROCESS को अप्लाई कीजिए, आपके LADDU GOPAL जी भी चमकने लगेंगे। Thank you for watching. Hare Krishna, Radhe Radhe.